हेलो दोस्तों, तो क्या हाल चाल आप सभी लोगों के? होप आप सभी ठीक होंगे। तो पिछली JavaScript journey के वीडियो में मैंने आपको हाई ऑर्डर फंक्शंस के बारे में बताया था कि कैसे आप अपने खुद के हाई ऑर्डर function बना सकते हो और हाई ऑर्डर function क्या होते हैं। तो अगर आपको ये समझ आ गया और आपने इनकी प्रैक्टिस कर ली है तो चलिए अपनी इस सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक गाइस आप सभी लोगों का एक और ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कराने वाला हूं scope के बारे में। हाँ जी, बहुत हो गया ऐसा चक्कर, मतलब कि बहुत हो गई ऐसी चीजें जो मैं आपको scope के बारे में बताता जा रहा था कि scope होता है, scope होता है, scope होता है, scope होता है। तो बहुत सारी वीडियोस में मैंने आपको scope के बारे में बताया है। तो अब बात करता हूं मैं रियलिटी में scope के बारे में कि scope है क्या चीज। हाँ जी, कि scope है क्या चीज। तो यहां पर मैं एक नई फाइल बनाता हूं 15 और यहां पर लिखता हूं scope डॉट जे एस। अब इसके अंदर हम scope के बारे में बात करेंगे कि scope होता है क्या। देखो सारा का सारा कंसेप्ट जो है ना वो शुरू होता है वेरिएबल के बनाने से। हाँ जी, वेरिएबल को बनाने के लिए मैंने आपको तीन कीवर्ड बताए हैं, लेट, कॉन्स्ट और वेर। ये तीन कीवर्ड हैं जो कि वेरिएबल को बनाते हैं, है ना, जो कि JavaScript का बेसिक है। ठीक है, ये तीन ही कीवर्ड अपने पूरे के पूरे scope को मैनेज करते हैं कि भाई कौन सा जो वेरिएबल है वो कहां तक ही एक्सेसिबल है और कहां पर नहीं है। ठीक है, तो मेनली scope कहते हैं block ऑफ कोड को, एक block को, मतलब कि एक block करली ब्रैकेट से। ठीक है, करली ब्रैकेट ज्यादातर सभी लैंग्वेज में curly bracket as a scope use करा जाता है, मतलब कि एक block यूज करा जाता है जिसके अंदर आप कुछ भी कोड को लिख सकते हो। हाँ जी, अब ये करली ब्रैकेट किसी भी चीज के हो सकते हैं, आपके फॉर लूप के, आपके if else के, आपके फंक्शंस के, आपके दूसरी चीजों के, लेकिन लेकिन हाँ जी एक चीज के छोड़ के ऑब्जेक्ट्स के। हाँ जी, ऑब्जेक्ट इनके अलग हैं। ऑब्जेक्ट को आप इन करली ब्रैकेट से block से बिल्कुल अलग रखना, क्योंकि इन block ऑफ कोड का मतलब है जिसके अंदर आप स्टेटमेंट्स लिखोगे, कुछ कोड लिखोगे, और ऑब्जेक्ट का मतलब है जिसके अंदर आप की एंड वैल्यू पेयर्स लिखोगे। ठीक है, तो ये करली ब्रैकेट अलग है ऑब्जेक्ट से। ठीक है, अब वही है, अब JavaScript पता कैसे करती है कि ये ऑब्जेक्ट है या फिर ये एक block ऑफ कोड है, वो इसके सिंटैक्स को देख के पता करती है और आपने इसके अंदर लिखा क्या है उसको देख के पता करती है। ठीक है, तो वो JavaScript का काम है, वो आपका काम नहीं है, आपको बस कोड लिखना है। ठीक है, अब scope मैंने आपको ऑलरेडी काफी वीडियोस में थोड़ा बहुत बताया भी है। scope का मतलब है कि पर्टिकुलर एक वेरिएबल की वैल्यू, एक function की वैल्यू, एक ऑब्जेक्ट की वैल्यू, एक किसी भी चीज की वैल्यू या फिर डेटा वो कहां तक लिमिटेड है। हाँ जी, कहां तक लिमिटेड है। तो एक काम करते हैं, अब देखो ये जो block ऑफ कोड है ना, ये if else का हो, ये function का हो, या किसी भी चीज का हो, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड है। आपने यहाँ पर इफ लगा रखा हो, आपने यहाँ पर जैसे कि ये इस तरीके से इफ लगा रखा हो और यहाँ पर उसकी कंडीशन दे रखी हो, ठीक है, ट्रू, कुछ भी कंडीशन दे रखी हो, चाहे तो ये आपकी ये लगा रखी हो या फिर आपने कोई function बना रखा हो, जैसे कि इस तरीके से function और किसी भी function का नाम और इस तरीके से। ठीक है, तो ये block ऑफ कोड सब पे काम करेंगे। और साथ में अगर आपने कोई यहाँ पर एरो function बना रखा है कॉन्स्ट का यूज करके, कॉन्स्ट ए बी सी डी, और यहाँ पर इस तरीके से, तो ये उसमें भी काम करेगा। ठीक है, तो ये block ऑफ कोड है मेनली, आप इसके सामने कुछ भी लगाओ तो वो block ऑफ कोड के बारे में आपको बताता हूँ। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर लेट का यूज करके एक वेरिएबल बनाता हूँ, ठीक है, a इक्वल टू 45, तो क्या मैं इस a को बाहर एक्सेस कर पाऊंगा इस block के, इस block के नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। नहीं यकीन होता कंसोल डॉट लॉग करके दिखा देता हूँ ए को, ठीक है। कंसोल डॉट लॉग ए करता हूँ और इसको रन करता हूँ अपने प्रोग्राम को, नोड, और ये हमारा फोर्टीन, सॉरी फिफ्टीन बनाना था ना ये, तो ये फोर्टीन कैसे लिखा गया भाई, तो ये फिफ्टीन एंटर, और फिफ्टीन में करते हैं इसको रन, नोड फिफ्टीन एंटर करेंगे तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर एरर आया कि ए डिफाइन नहीं कर रखा आपने, ए को आपने डिफाइन नहीं कर रखा। तो अगर मैं सेम ऊपर ले जाऊं इसको और अब मैं इसको रन करूं प्रोग्राम को, तो 45 आ चुकी इसकी वैल्यू। हाँ जी, तो इसका मतलब है कि जब भी आप लेट का यूज करके कोई भी वेरिएबल बनाते हो तो वो जिस स्कोप के अंदर वो बना है वो उसी स्कोप तक सीमित रहेगा। हाँ जी, वो सिर्फ और सिर्फ इसी स्कोप तक सीमित रहेगा, ठीक है। तो लेकिन अब यहाँ पर बारी आ जाती है अलग चीज की। अगर आप कॉन्स्ट का यूज करके बनाते हो तो भी सेम लेट की तरह ही काम करता है, बट कॉन्स्ट क्या करेगा, उस वेरिएबल की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते आप उस स्कोप के अंदर, ठीक है, उस पर्टिकुलर स्कोप के अंदर। तो रन करते हैं इसको, तो अब भी सेम एरर है, ए इज नॉट डिफाइंड, कि आपने ए बना ही नहीं रखा और प्रिंट करना चाह रहे हो। अब आप सोचोगे यार बना तो रखा लेकिन ये स्कोप अलग है। हाँ जी, ये स्कोप अलग है, ठीक है। और अभी एक काम करते हैं, कॉन्स्ट की जगह अब मैं लिखता हूँ यहाँ पर वेर, क्या लिखता हूँ, वेर लिखता हूँ, सेव करता हूँ और रन करता हूँ। अब एंटर करेंगे तो 45 आ चुका है। अब आप कहोगे यार वेर से आ गया। हाँ जी, जब आप वेर कीवर्ड का यूज करके बनाओगे ना, चाहे तो आप वो स्कोप के अंदर बनाओ, कितने भी स्कोप के अंदर हो, एक कर, एक, एक block है उसके अंदर कोई और block है, उसके अंदर कोई और block है, उसके अंदर आप भी अगर आप वेर का यूज करके बनाओगे ना कोई भी वेरिएबल, तो वो पूरे ग्लोबल के लिए बनेगा, कहीं पर भी आप उसको डायरेक्टली यूज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। हाँ जी, ठीक है। तो ये काम में कहाँ आती है, मान लो दस डेवलपर एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, हर डेवलपर के पास अपनी खुद की होनी चाहिए ना चॉइस की, भाई वो किसी नाम से भी वेरिएबल बना ले, है ना। तो मान लो एक डेवलपर ने वेरिएबल बनाया साइज के नाम से और उसकी वैल्यू उसने फिफ्टी दे दी करंटली, ठीक है। दूसरे प्रोग्रामर ने क्या किया, एक और ने, उसने अपना किसी function में एक वेरिएबल बनाया साइज के नाम से या फिर किसी भी नाम से साइज, और उसकी वैल्यू दे दी ट्वेंटी, ठीक है। तो अब अगर आप साइज की वैल्यू प्रिंट करोगे तो क्या आएगी आपके हिसाब से, सेव करते हैं इसको और रन करेंगे तो यहाँ पर ट्वेंटी आई है। लेकिन ये तो बाहर प्रिंट हुआ है, बाहर मतलब कि जो पहला प्रोग्रामर था जिसने ये बनाया था फिफ्टी साइज रखा था इसका, उसको तो फिफ्टी चाहिए थी, पर किसी दूसरे प्रोग्रामर ने किसी block में भी साइज अपना वेरिएबल बनाया एक और साइज का, उसमें ट्वेंटी रख दी, तो इसको भी साइज ट्वेंटी मिल रहा है। तो यहाँ पर आ गई प्रॉब्लम। अगर आप यहाँ पर वेरिएबल नहीं लिखोगे तो भी सेम रहेगा डेटा ट्वेंटी। तो वहीं पर आता है लेट का काम, वहीं पर आता है लेट का काम। तो अब अगर वो वेरिएबल लेट का यूज करके बनाता है तो दोनों का स्कोप अलग है। हाँ जी, वो ग्लोबल वाला साइज है फिफ्टी और अगर आप इसके अंदर वाला साइज देखोगे तो वो है ट्वेंटी। हाँ जी बिल्कुल ट्वेंटी है, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया, बिल्कुल पता चल गया होगा। स्कोप का मतलब एक पर्टिकुलर ब्रैकेट के अंदर, करली ब्रैकेट के अंदर जो भी चीजें आप करते हो तो वो उस ब्रैकेट तक ही सीमित रहती हैं। हाँ जी, ये फंक्शंस पे भी अलाउड है कि आपने एक function बनाया एक पर्टिकुलर block के अंदर, मान लो इस block के अंदर मैं function बना देता हूँ, तो चलो function का एग्जांपल मैं function के साथ ही दिखाता हूँ आपको, ठीक है। इसको कमेंट कर देते हैं यहाँ पर और नीचे मैं function बनाता हूँ। एक मैंने function बनाया function फन वन के नाम से, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इस function को डिफाइन करता हूँ। ये जो करली ब्रैकेट है इसका function का scope है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है ना। अब इस function के अंदर मेरे पास है एक ईमेल, क्या है, एक ईमेल है। लेट कर लेते हैं, let email equal to example at the rate Gmail dot com, ठीक है, example at the rate Gmail dot com मेरे पास एक ईमेल है, ठीक है। अब मैं इसको कंसोल लॉग करूंगा। सबसे पहले मैं फन वन को कॉल करूंगा और फिर मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूं, कंसोल डॉट लॉग ईमेल। देखते हैं क्या होगा यहाँ पर। रन करते तो आ गया यहाँ पर error, email is not defined. हाँ जी, ईमेल मिली नहीं। तो ये साफ सीधी बात है कि भाई इस scope से बाहर ये ईमेल एग्जिस्ट नहीं करती, ये वेरिएबल एग्जिस्ट नहीं करता है। अब मैं अगर रन करूँ तो मेरे पास आ गया है example at the rate Gmail dot com, है ना। एल लगाना भूल गए थे, कोई बात नहीं है। तो function को कॉल करना तो आपको आता ही है, मैंने आपको function ऑलरेडी बता दिए हैं। तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इस function के अंदर, इस function के अंदर ही एक और function बनाऊंगा। कैसे, सिंपल function, और function का नाम मैं कुछ भी दे दूं, जैसे मान लो फन टू दे देता हूं, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसकी भी डेफिनेशन दे दूंगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग योर, एक second, console dot log your email colon comma और ईमेल, ठीक है, योर ईमेल कोमा ईमेल। और इसके अंदर भी मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ let number equal to 55, ठीक है, let number equal to 55। अब मैं अगर रन करूँ तो क्या आएगा आपके हिसाब से, सिंपल कुछ भी नहीं आया। क्यों? क्योंकि हमने इस function को कॉल किया है और ये function जब कॉल हुआ है तो इसने क्या किया है, एक वेरिएबल बनाया लेट ईमेल करके और इस function को बना दिया, इस function को कॉल थोड़ी करा है। तो यहाँ पर मैं इस function को भी कॉल कर दूंगा फन टू को। ध्यान रखो मैं क्या कहाँ कर रहा हूँ ये चीजें, फन वन के अंदर। हाँ जी, function वन को कॉल करूंगा तो function टू उसके अंदर अपने आप ही कॉल हो रहा है, क्योंकि function वन टू उसके अंदर बना भी हुआ है और बना के उसी के अंदर कॉल भी कर रखा है ना। सेव करते हैं इसको और रन करके देखते हैं क्या है, your email example at the rate example dot com. मतलब कि ये जो ईमेल है, मतलब कि ये जो block है, ये इस block के अंदर हर जगह एग्जिस्ट करेगा, चाहे उसके अंदर एक और block क्यों ना हो। एक और block है तो ये बाहर वाला है ना, जो, जो बड़ी चीजें होती है वो छोटी चीजें के अंदर जा सकती है। जैसे कि आप मान सकते हो एक घर में एक टैंकर है पानी का, तो कोई भी कमरे वाला उस टैंकर के पानी को यूज कर सकता है। लेकिन अगर पर्टिकुलर कमरे में एक किसी ने अपनी टूटी लगा दी तो वो सिर्फ कमरे वाला ही यूज करेगा, बाहर दूसरे कमरे वाले या फिर बाहर वाला यूज नहीं कर पाएगा। समझ आ गया आपको? हाँ जी, तो यही था बस मेन कंसेप्ट इसका, जो अभी यहाँ पर मैं आपको पेन से लिख के बताता हूँ ना, तो अभी मेरा पेन वो काम नहीं कर रहा, जो होता है ना ब्लैक वो पेन टैब, पेन टैब होता है, पेन टैबलेट, वो काम नहीं कर रहा अभी, तो वो अभी मैं लिख के बता नहीं सकता आपको, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया। तो यही चीजें हमने इसके अंदर करी थी, यही चीजें हमने इसके अंदर कर ली, तो यही हमारा scope, यही हमारा scope. और एक और चीज मैं आपको बताने वाला हूँ, थोड़ी सी मैं hoisting के बारे में आपको बता देता हूँ, बाकी डिटेल में बातें बाद में करेंगे। देखो, एक मैंने आपको दो तरीके के function बताए, एक तो सिंपल function और एक एरो function है ना। तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, एक function बनाता हूँ माई फन थ्री के नाम से, और इसके अंदर मैं कंसोल डॉट लॉग करूंगा, कंसोल डॉट लॉग दिस, एक second, this is function three, ठीक है, this is function three, और इसकी कॉपी करता हूँ और नीचे यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। एक ये क्या कॉपी हो रहा है भाई, एक सेकेंड, इसकी कॉपी करके मैं नीचे पेस्ट कर दिया है। और अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको हटाऊंगा यहाँ से और यहाँ पर लिखूंगा const my fun equal to ये arrow function, sorry equal to और यहाँ पर एरो, इस तरीके से बनता है अपना एरो function, ठीक है। ये मैंने बना दिया एरो function. अब ये दो function है, इसका नाम चेंज कर लेता हूँ, फोर कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो ये function बना है, आपको पता है जब function बन जाता है तो उसके बाद हम कॉल कर सकते हैं, लेकिन अगर मैं क्या यहाँ पर अगर माई फन थ्री को कॉल करूँ, बनाने से पहले कॉल करूँ, तो क्या ये काम करेगा? बताओ आप, क्या ये काम करेगा? रन करते हैं इसको, ये देखो function थ्री यहाँ पर आ चुका है, गलत तरीके से है, कोई दिक्कत नहीं, this is function three. हाँ जी, अगर मैं पहले ही कॉल कर लेता हूँ किसी function के बनने से तो वो काम कर रहा है, लेकिन ये अलाउड है सिर्फ और सिर्फ function पे, सिर्फ और सिर्फ function पे अलाउड है। और अगर मैं इसके साथ माई फन फोर है जो इसको कॉल अगर करके देखूं तो देखना क्या होगा। यहाँ पर रन करते हैं तो यहाँ पर एरर आ गया कि माई फन को बिफोर इनिशियलाइजेशन आप एक्सेस नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। पहले इनिशियलाइज करो फिर यूज करो, जैसे होता है ना पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, ऐसे ही पहले इनिशियलाइज करो फिर यूज करो। तो ये है एरो मेथड की कुछ चीजें जो कि आपको पता होनी चाहिए। हाँ जी, अब इसका रीजन भी इसके पीछे है ना, इसका जो रीजन है ना वो मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि अभी आपको समझ नहीं आएगा। एक कॉल स्टैक होता है मेमोरी के अंदर, जब मैं वो आपको समझाऊंगा ना तब मैं आपको बताऊंगा इसका रीजन क्या है कि ये वाले फंक्शंस एरो फंक्शंस बनने से पहले एग्जीक्यूट अगर आप कराओगे तो क्यों नहीं होते और ये क्यों होते हैं, ठीक है। इनका रीजन मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। वो मैं एक नई वीडियो लेके आऊंगा पर्टिकुलर कि JavaScript के अंदर जितने भी फंक्शंस वगैरह होते हैं जब मैंने आप इनको कॉल करते हो तो कॉल स्टैक कैसे काम करता है, तो वो सभी बताऊंगा आपको जब डिटेल में, तभी मैं आपको इनके बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो यही है अपनी मिनी hoisting थोड़ी सी। तो scope के बारे में आपको पता चल गया और थोड़ा सा इसके बारे में पता चल गया होगा, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जैसे दिस कीवर्ड है, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं वो मैं करवाऊंगा आपको आने वाली वीडियोज़ में। अभी एक ही वीडियोज़ में ज़्यादा हो जाएगा तो अच्छी बात नहीं है ना। तो scope के अंदर हमने बेसिक scope का समझना था कि कौन सा वेरिएबल कहाँ तक ही एक्सेस होता है। सिंपल आपको समझ आ गया, लेट और कॉन्स्ट से बनाए हुए वेरिएबल आपके एक पर्टिकुलर scope में ही एग्जिस्ट करेंगे। हाँ जी, अगर उस scope के अंदर बहुत सारे छोटे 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 scope हैं तो वो उन सब में एग्जिस्ट करेंगे। हाँ समझ आ गया। मैंने घर का एग्जाम्पल बहुत अच्छा दिया आपको कि एक घर में एक मेन गैलरी में, एक घर के अंदर गैलरी होती है ना जो, ठीक है, या फिर एक जो जो सभी बंदों का बैठने का एरिया होता है, रूम्स को छोड़ के, गेस्ट रूम वगैरह इन सभी को छोड़ के, मान लो रूम अलग है तो एक मेन एरिया है ना, बीच का एरिया जहाँ से सब रूम की एक्सेस हो, है ना, वहां पर कुछ रखा है तो वो सारे रूम वाले एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन अगर पर्टिकुलर रूम में कुछ है तो वो सिर्फ उस रूम वाले ही एक्सेस कर सकते हैं जो उस रूम में रहते हैं, बाहर वाले नहीं कर सकते। समझ आ गया? तो यही है scope का कंसेप्ट भी। तो ये आपको समझ आ ही गया होगा कैसे क्या होता है, कहाँ पर कौन सा scope होता है। हाँ जी, वीडियो थोड़ी सी ये कम लेंथी थी, है ना, बाकी वीडियो जो मैं बना रहा हूँ ये थोड़ी सी ज़्यादा लेंथी आपको मिल रही है, ये कम लेंथी थी क्योंकि ये छोटी वीडियो थी, इसमें ज़्यादा कुछ बताने का था नहीं, छोटी मोटी चीज़ें थी बताने की, वो मैंने आपको बताई दी हैं, तो स्कोप आपको समझ आ गया है। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, smash that like button and guys subscribe our channel. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है और वीडियोस देखते हो कमेंट भी नहीं करते हो तो कमेंट किया करो, कमेंट करते हो तो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करो और शेयर करो जरूर। हाँ जी, शेयर जरूर करो, बेशक कोई देखे ना देखे पर शेयर जरूर करो। लिंक्डइन पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, जो भी आपके पास सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उन पे शेयर करो ताकि इन वीडियोस की रीच बढ़ सके और ज़्यादा व्यूज आए और, और भी लोग सीख सके अच्छे से जेएस को। और ऐसी ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूंगा। Bye bye guys, see you in next video.